काबुल जुवानन के 20 साल के युवा उपनल बल्लेबाज हर्जरतुला जजाएनेटी 20 फॉर्मेट में ऐसा कार नामा किया है जिसने भारतिय क्रिकेट आ युवराज सिंग के यादगार चकों की याद ताजा कर दी है शारजा क्रिकेट स्टेटियम में खेले गए अफगानिस्तान प्रीमिय लीग एपियल के चौधवे यादगार मुकाबले में हर्जरतुला ने 6 गिंदो पर 6 चके जड़कर टीबीस क्रिकेट में इतिहास रच दिया पता दे कि इससे पहले ये कारनामा करने वाले युवराज इकलोते बल्लेवास थे अब हर्जरतुला च्छे गिंदो पर 6 चके जड़ने वाले दुनिया के चटे क्रिकेट बन गए हैं इनसे पहले गेरी सोबर्ज, रवी शास्त्री, हर्शल गिब्स, युवराज सिंग आर जॉर्डन थ्लाक यह कारनामा कर चुके हैं मजारी की 6 गिंदो पर गगन चुम्बी 6 चके बाल ख्लीजेंट के 245 रनों के लक्षे का पीछा करने उतरी काबुल जवानन के सलामी बल्लेवास हर्ज तक बनाकर रेकॉर्ड भी बनाया, दो गिंदो पर लगातार चक्के लगने के बाद मजारी दिशा से भटके और उन्होंने अगली गिंदवाइद डाली, वहीं बाकी 4 गिंदो पर हज्रतुला ने मजारी को ना बखशुते हुए लगातार चके जड़कर इतिहास रच दिय सबसे तेज 50 बनाने वाले दुनिया के तीसरे खिलाडी अपनी ताबढ़ तोड़ और यादगार पारी खेल कर हज्रतुला ने खुद को एक और सूची में शूमार कर लिया है, 6 गिंदो पर 6 चकों के अलावा उन्होंने 12 गिंदो पर सबसे तेज अर्दशा तक भी पूरा किया और ऐसा करने वाले वो दुनिया के तीसरे खिलाडी बन गए हैं, इससे पहले ये रिकॉर्ड 2007 में युवराज सिंग और 2015 में विंदीज के क्रिस गेल ने बनाया था, मजारी के नाम भी दर्च हुआ अन्चाहा रिकॉर्ड वहीं अपने पहले ही ओवा में 6 चके खाने वाले बाल्ख लीजेंट के स्पिनर अब्दुल्ला मजारी के नाम भी एक अन्चाहा रिकॉर्ड दर्च हो गया, इससे पहले साल 2007 में टीबीस वर्ल्ड काप में इंगलिंड के स्टूर्ट प्रॉड के नाम भी ऐसा ही अन्चाहा रिकॉर्ड दर्च हुआ था, युवराज इसनी टीबीस वर्ल्ड काप में जड़े थे 6 चाह के